नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha Khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ लगे यौन शोषण के मामले में दिलचस्प मोड़ आया है। नाबालिग शिकायतकर्ता ने बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ अपना बयान बदल दिया है। इस रिपोर्ट के बाद बृजभूषण सिंह के खिलाफ आंदोलन का नेतृत्व कर रही विनेश फोगाट ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि देरी के कारण बेटियां हिम्मत न हार जाएं। पहलवान विनेश फोगाट ने Tweet कर लिखा है कि ये बेटियां एक एक करके हिम्मत न हार जाएं। इंसाफ की इस लड़ाई में हो रही देरी के कारण परमात्मा सबको हिम्मत दे। इसके पहले विनेश फोगाट ने इसी मामले से जुड़ा एक और Tweet किया था, जिसमें लिखा, डर और भय के माहौल में क्या बेटियों को इंसाफ मिल पाएगा। नाबालिग पहलवान के पिता ने समाचार एजेंसी से बातचीत करते हुए कहा था कि उन्होंने भारतीय कुश्ती महासंघ के निवर्तमान अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न की झूठी शिकायत दर्ज कराई थी। नाबालिग लड़की के पिता ने कहा है कि अब गलती सुधारना चाहते हैं। वह चाहते हैं कि अदालत में नहीं बल्कि सच सामने आ जाए। पिता ने बताया कि बृजभूषण सिंह के खिलाफ शिकायत दर्ज कराने का फैसला उनका था, उनकी बेटी का नहीं। उन्होंने कहा, यह मेरा फैसला था, मैं पिता हूं और मैं उस पर नाराज था। मैंने उससे कहा था कि बेटा ऐसी बातें हो रही हैं तो उसने कहा कि पापा आप देख लो। नाबालिग के बयान बदलने को लेकर बृजभूषण सिंह ने कहा है कि पंद्रह तारीख का समय आने दीजिए, इस पर अभी जांच चल रही है तो मेरा कुछ भी कहना ठीक नहीं होगा। मैं अपनी बातों पर शुरू से बना हुआ था। पिता ने बयान वापस लिया है, यह उनका फैसला है। दबाव की बात से इनकार करते हुए बृजभूषण शरण सिंह ने कहा है कि उनकी तरफ से कोई दबाव नहीं था। उन्होंने कहा कि इस पर ज़्यादा कुछ पंद्रह तारीख के बाद ही बोलना चाहूँगा। पंद्रह तारीख का इंतज़ार आप भी करो, हम भी करेंगे। बता दें, पहलवानों और सरकार की बातचीत के दौरान खेल मंत्री ने wrestlers से पंद्रह जून के पहले जांच पूरी कराने का वादा किया था।